हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रिलेट कर रहा है एक्सरसाइज 4.1 से, और आज हम इसका करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 8, जिसमें आपके पास दिया हुआ है फैक्टराइज और उसका पार्ट 1 दिया हुआ आपके पास under root A B whole square minus under root C whole square. इसमें जो आपके पास बेसिकली फार्मूला लगेगा वो आपके पास सिंपल से हम फार्मूला लगाएंगे यहाँ पे direct A square minus B square का, जो कि बराबर होता है आपके पास A minus B A plus B. A की जगह सपोज कर लेंगे कि वो बराबर है आपके पास अंडर रूट ए बी के और बी बराबर है आपके पास अंडर रूट सी के। तो हम डायरेक्ट जो है इसके अंदर फॉर्मूले की फॉर्मेशन करेंगे। पहले आपके पास आ जाएगा ए, ए की जगह आ जाएगा आपके पास अंडर रूट ए बी, फॉर्मूले का आपके पास माइनस और बी की, आ, बी की जगह आ जाएगा आपके पास अंडर रूट सी। उसके बाद जो है अगला ब्रैकेट स्टार्ट होगा। पहले हमें ए की जगह लिखना पड़ेगा। ए की जगह सपोज कर रहे हैं हमने ए बी, तो यहाँ पे लिखेंगे ए बी, उसके बाद बीच में फॉर्मूले का प्लस और बी की जगह लिखेंगे अंडर रूट सी, जो कि हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। सेम प्रोसेस इसके पार्ट टू में करेंगे। पार्ट टू में आपके पास जो ए होगा वो आपके पास फोर एक्स के बराबर हो जाएगा और आपके पास जो बी है वो आपके पास नाइन वाई के बराबर हो जाएगा। तो पहले हम लिखेंगे ए की जगह, तो under root four x minus under root nine y, under root four x plus under root nine y, जो कि हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। इसी की अगर हम जो है पार्ट थ्री में देखते हैं तो पार्ट थ्री में आपके पास बेसिकली वाई जेड जो है आपके पास ए के बराबर हो जाएगा और one upon under root Y Z जो है आपके पास बी के बराबर हो जाएगा। तो ए की जगह लिखेंगे हम under root Y Z minus one upon under root Y Z, उसके बाद under root Y Z plus one upon under root Y Z, जो कि हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। सेम प्रोसेस इसके हम जो है पार्ट फोर में करेंगे, लेकिन पार्ट फोर में आपके पास जो है बेसिकली हमें एक काम करना होगा कि यहाँ पे आपके पास दिया हुआ है x Z T minus one upon T. तो इसमें पहला स्टेप आपको ये करना होगा कि तमाम में आपके पास स्क्वायर रूट और स्क्वायर लगा हुआ है, तो हमें इसमें पहले स्टेप में ये करना होगा कि एक्स जेड टी और इसके ऊपर स्क्वायर लगा देंगे। अगर हम स्क्वायर से रूट कैंसिल करेंगे तो दोबारा वो एक्स जेड टी के ही बराबर है। माइनस यहाँ पे भी यही करेंगे हम, तो ये हो जाएगा one upon under root T का होल स्क्वायर। अब आपके पास जो है ये बेसिकली वही फॉर्मूला बन चुका है या कोई वही क्वेश्चन बन चुका है जिससे हमने पहले कर चुके हैं। तो ए की जगह हम सपोज करेंगे कि under root x Z T के बराबर और one upon under root T के बराबर बी, बी के बराबर है। तो पहले हम ए की जगह लिखेंगे तो वो हो जाएगा आपके पास under root x Z T minus one upon under root T, ये आपके पास ए माइनस बी का हो गया। उसके बाद ए प्लस बी की जगह क्या आ जाएगा आपके पास x Z T plus one upon under root T, जो कि हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। Thank you.